तो तो आज के इस वीडियो में हम लोग compare करने वाले है noise color fit pro 3 alpha को noise color fit icon बज़ के साथ आल्राइट सो है what's up है वे वेडिक देल सो suggestion दे back into the game with new video दो तो noise के एक नई smart watch launch होने जारे है जिसका नाम होने वाला है noise color fit pro 3 alpha तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसे compare करने वाले है noise color fit icon बज़ के साथ सो without wasting time let's get started सबसे पहले बात करते हैं display की तो यहां पर हमें दोनों ही smart watches में 1.69 inches का LCD display जो हो देखने को मिलेगा जिहां दो तो यहां पर हमें inbuilt mic और speaker मिलने वाल है जिसके यहां पर हम Bluetooth calling का मज़ा जो हो ले सकते हैं बात करते हैं second highlighting feature की मतलब voice assistant की जी हां noise color fit icon बज में यहां पर हमें voice assistant का support मिल रहा है लेकिन दोस्तों वहां पर हमें Google voice assistant और Siri को ही access कर सकते हैं वही दोस्तो noise color fit pro 3 alpha में यहां पर हमें Alexa के साथ-साथ music storage और playback का भी option जो हो मिलने वाल है जहां दोस्तों यहां पर हम 80 songs तक store कर सकते हैं और साथ-साथ हमारी watch के उपर ही इससे सुन सकते हैं अब भी बात करते हैं health features की तो noise color fit icon बज में यहां पर हमारी heart rate monitoring की जाएगी SPO2 monitoring साथ-साथ sleep monitoring भी की जाएगी वही दोस्तो noise color fit pro 3 alpha में यहां पर हमारी heart rate monitoring की जाएगी SPO2 monitoring, body temperature monitoring, sleep monitoring, stress monitoring, साथ-साथ female health tracking का भी support जो हो मिलने वाल है तो दोस्तों यहां पर आपको बहुत सारे health features noise color fit pro 3 alpha में देखने को मिल जाएगी बात करते हैं sports mode की तो icon buzz में यहां पर हमें 9 sports mode जो हो देखने को मिलेंगे वही दोस्तों alpha में यहां पर हमें 100 sports mode जो हो देखने को मिल जाएगे बात करते हैं water resistance की तो noise icon बन जो है वो IP67 rated water resistant होने वाली है वही दोस्तों noise color fit pro 3 alpha जो है वो 5 atmospheric level तक water resistant होने वाली है मतलब दोस्तो water resistance के मामले में भी noise alpha जो है वह आगे निकल जाती है बात करते हैं battery की तो यहाँ पे हमें दोनों ही smart watches में 7 days की battery life जो है हो मिलने वाली है और अगर हम calling यूज करते हैं तो यहाँ पे हमें दोनों ही smart watches में 2 days का battery backup जो है हो मिलने वाला है लेकिन दोस्तो noise color fit icon buzz में यहाँ पे हमें 2 built-in game जो है हो देखने को मिलेंगे तो बस दोस्तो यह थी overall comparison noise color fit pro 3 alpha की noise color fit icon buzz के साथ तो दोस्तो मैं यहाँ पे आपको clear ली बताने ना चाहूंगा कि आप जा सकते हो noise color fit pro 3 alpha के लिए क्योंकि दोस्तो यहाँ पे आपको music storage का भी option जो है हो मिलने वाला है आप आपकी watch के ओंपर music वगरह सुन सकते हो साती साथ यहाँ पे आपको Alexa में टॉक बैक का भी option जो है हो मिलने वाला है साती सात यहाँ पे आपको hill features भी जादा मिलने वाले है आपको sports mode भी ज़्यादा मिलेंगे और water resistance के मामले में भी ये आगे निकल जाती है तो दोस्तों आपको उनसे smart watch purchase करना चाहोगे आप मुझे comment में ज़रूर बता सकते हो तो बस दोसे यहीत आच के वीडियो में आए होब आपको वीडियो पसंदाया होगा पसंदाया होगा तो लाइक करो चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करो टिल रेन बाबा इस अजशी में ओर एंड आउट